चूचू दीबी, सुनो कहानिया कसली अपनी रोजमर्रा की चीजों पर खास ध्यान देता था उसे अलग-अलग रंग पसंद नहीं थे वो सिर्फ काली टीशोट पहलना पसंद करता था और साथ में होती थी नीली जीन्स ये पीली टीशोट तुम पर अच्छी लगेगी कसली नहीं मा, मुझे पीला रंग पसंद नहीं है ये हरा रंग कैसा रहेगा? या ये लाल रंग? नहीं मा, नहीं, मुझे हरा या लाल रंग पसंद नहीं कसली की मा बहुत परेशान थी वो चाहती थी कि कसली दूसरे रंग के कपड़े भी पहने कसली, तुम कुछ दूसरे रंग के कपड़े क्यों नहीं पहनते हो क्योंकि मुझे कोई और रंग पसंद ही नहीं है मुझे बस पसंद है काला और नीला इसलिए कसली लगभग हर दिन काला और नीला ही पहनता एक दिन मिस डॉर्थी कसली की टीचर क्लास में एक रंगों का पहिया लेकर आई ये है एक रंग बिरंगा पहिया इसमें बहुत से अलग-अलग रंग है ये सारे बहुत ही चमकदार और खूबसूरत है और इन रंगों के खास मतलब भी है तो मैं इस पहिये को घुमाऊंगी और जब ये रुखेगा तो मैं तुम्हें उस रंग के बारी में बताऊंगी जो तुम्हारे सामने होगा सबसे पहले चूचू रंगीन पहिये के पास पहुँची मिस्ट और्थी ने पहिये को घुमाया पहिया घूमता गया घूमता गया और जब वो रुका तो चूचू के सामने आया लाल रंग मैं लाल रंग के सामने हूँ लाल एक चमकदार और खुबसूरत रंग है बच्चों बहुत सी चीजी जो हमें पसंद है वो लाल ही है जैसे सेथ, चेरीज और स्ट्राबरीज लाल रंग दरशाता है प्यार को क्या ये सच है मिस्ट आर थी? तब ही जब मैं लाल कपड़े पहनती हूँ तो मुझे अच्छा लगता है अगली बारी चाचा की थी रंगीन पहिये के सामने खड़े होने की फिर मिस्ट डॉरती में पहिये को घुमाया और जब पहिया रुका तो चाचा के सामने था पीला रंग पीला पीला रंग बहुत ही खुशकवार होता है बच्चो बहुत सी चीजें जो हमें पसंद है वो पीली हैं जैसे सुरज मुखी केले और बटर काप्स पीला रंग दर्शाता है खुशी और उम्मीद को मुझे हमेशा खुशी होती है जब मैं पीले कपड़े बहन दाओं फिर चीकू की बारी आई रंगीन पहिये के सामने खड़े होने की मिस डॉरती ने पहिये को गुमाया जब वो रुका तो चीकू के सामने था हरा रंग हरा हरा एक बहुत ही प्यारा रंग है बहुत सारी चीज़ें जो हमें पसंद है वो हरी है जैसे घास और पत्ते सब्जियां जैसे मटर ब्रॉकली भी तो हरी ही है हरा दर्षाता है विकास और दोस्ती को मेरा मल हमेशन मुश्कुराने का करता है जब मैं हरा पैंटी हूँ हाँ अब बारी थी चीका की तो मिस डॉरती ने रंगों का पहिया दोबारा गुमाया जब वो रुका तो चीका के सामने था नारंगी रंग नारंगी नारंगी एक जोशीला और निराला रंग है बहुत सी चीज़ें जो हमें अच्छी लगती है वो है नारंगी जैसे सूरज, संत्रे और कद्दू नारंगी दर्शाता है जोश और हर्श को मैं खुश होता हूँ जब मैं नारंगी कपड़े पहनता हूँ फिर मिस डॉर्थी ने दोबारा पहिया गुमाया इस बार रंगीन पहिये के सामने खडा था कसली और जब वो पहिया रुका, तो कसली के सामने था सफेद रंग सफेद सफेद है एकाकर शकरंग बहुत सी चीजें जो हमें पसंद है वो सफेध हैं जैसे बर्फ, कबूतर और आस्मान में रूई जैसे बादल सफेध दर्शाता है अच्छाई को मैं हमेशा उदार महसूस करती हूँ सफेध पहनने पर हाँ उस दिन जब कसली घर पहुँचा तो उसकी मा ने उसके काले और नीले कपड़े तयार रखे थे कसली, अपने कपड़े बदल लो तुम्हारे पसंद कहीं कपड़े है धन्यवाद मा, पर आज मैं किसी और रंके कपड़े पहनना चाहता हूँ किसी और रंके? जी हा मा, मिस डॉरिथी ने हमें बताया कि सारे रंक बहुत खास होते हैं तो अब से मैं सभी रंके कपड़े पहनूँगा यह तो बहुत अच्छी बात है कसली कसली ने सीखा कि रंग कितने जरूरी होते हैं और इसलिए उसने सभी रंग पहनने शुरू कर दिये हुरे और उसने ये भी जाना कि रंगों को पहनने से आप खास भी लहसूस करते हैं एक दिन सारी माए एक साथ उनके बच्चों की टीचर मिस डौरथी से मिलने गई मिस डौरथी कसली को फल और सबजियां खाना बिलकुल पसंद नहीं है वो ये सब चीज़े खाने में बहुत नक्रे करता है चूचू और चाचा भी बिलकुल ऐसा ही करते हैं और चीका और चीकू भी ऐसा है फल और सबजियां खाना तो बहुत जरूरी है बच्चे ने खाएंगे नहीं तो बढ़ेंगे कैसे मेरे पास एक तरकीब है कुछ ऐसा करते हैं कि बात बन जाए और वो फल और सबजियां खाने लगें उसी दिन मिस डॉर्थी ने क्लासरूम में एक घोशना की बच्चों आप सभी लोग कल अपने साथ कुछ फल और सबजियां लेकर आओगे सारे बच्चों ने मिस डॉर्थी की बात मानी और अगले दिन अपने साथ फल और सबसियां लेकर आए मैं लाई हूँ एक सेव मिस डॉर्थी बहुत बढ़िया चूचू चलो अब इस सेव से कुछ मज़ेदार करते हैं मिस डॉर्थी ने बड़ी साथानी से सेव को काटते हुए उसे एक सुन्दर से हंस में बदल दिया बच्चे ये देखकर बहुत हैरान हुए ये सेव अब बन गया एक हंस चीका लेकर आया था एक आम उसने उसे मिस डॉर्थी को दिया मिस डॉर्थी ने चीका के आम को एक खूबसूरत गोल्ड फिश में बदल दिया कसली भी कुछ फल लेकर आया था मैं लाया हूँ केला, कीवी और अंगूर मिस डॉर्थी ने कसली से वो फल ले लिये और उनसे एक सुन्दर सा पेड बना दिया जरा देखो, इस पेड में तना है केला कीवी है पत्तियां और अंगूर है इसके फल चीको लाए थी एक जुकीनी वो उसने मिस डॉर्थी को दिया ये ली जी मेरी जुकीनी मिस डॉर्थी ने चीको के जुकीनी को एक प्यारे से कीडे में बदल दिया ये चाचा एक संत्रा लेकर आया था उसने वो मिस डॉर्थी को दिया ये है मेरा संत्रा मिस डॉर्थी ने चाचा के संत्रे को बना दिया एक घूंगा फिर मिस डॉर्थी ने सारे बच्चों को फल और सबजियां खाने के लिए बुलाया बच्चों, हमने तुम्हारे लाए फल और सबजियों से तरह तरह की चीजें बनाई अब तुम्हें ने खाना होगा इसमें तुम्हें और मज़ा आएगा सारे बच्चों ने फल और सबसियां खाई जिससे उन्होंने खुद को तरो ताजा महसूस किया इसके बाद मिस्ट और्थी ने बच्चों को फल और सबसियों के बारे में और जानकारी दी फल और सबसियां हमारे सिहत के लिए अच्छे है इसमें भरे होते हैं विटामिन, मिनिरल और दूसरे पोशक तत्व जो हमें मजबूत और सिहत मन्द बनाते हैं इसलिए हमें इन्हीं रोज खाना चाहिए उस शाम बच्चों ने अपनी अपनी माओं को हैरान कर दिया मम्मी, क्या मुझे थोड़े से और फाल और सबजियां मिलेंगी? मुझे भी सभी बच्चों की माएं बहुत खुश थी मिस डॉर्थी की तरकीत काम कर गई थी और अब सारे बच्चे मजे लेकर खाने लगे भलोड़ सबजियां हम्म, खुश्बू अच्छी है क्या है ये? सारे कीचानों चीको के खाने पर आ गए कसली ये देखकर हैरान हो गया कि फूल देने पर बच्चे कैसे मुझकुरा रहे थे फिर कसली की मौम ने सभी बच्चों को बुलाया कसली का बद्दे केक काटने के लिए